हेलो गाइस, सो चलो अब हम अपना अ, एक नई वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अ, इस वीडियो के अंदर बेसिकली मैं बस आपको ये बताऊंगा कि एपीआई को हम कैसे पढ़ सकते हैं, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। अ, कि एपीआई को हम क्या-क्या कवरेज कर सकते हैं, क्या-क्या पढ़ना चाहिए, अ, जिसके अंदर मैं पूरा एपीआई के बारे में बताऊंगा कि आप API Tester कैसे बन सकते हैं। सो, अ, इस वीडियो की टारगेटिंग ऑडियंस कौन है, ये सब मैं इस वीडियो के अंदर कवर करूंगा। तो चलो वीडियो को अब हम स्टार्ट करते हैं पढ़ना। तो, अ, इस वीडियो की जो टारगेटिंग ऑडियंस है वो, वो है जो, अ, बिगिनर्स से स्टार्ट करना चाह रहे हैं और या फिर जिनको Manual Tester में है ऑलरेडी, लेकिन उनको, अ, Manual Testing में एपीआई का एक्सपोजर नहीं मिला, उसके बारे में ये मेन बेसिक वो टारगेट है। अगर आप ऑलरेडी Manual Tester और आपको बेसिक आइडिया है तो भी आप इस वीडियो को देख सकते हो। सो, अ, इस वीडियो को हम क्या करेंगे, जैसे मैंने छोटे-छोटे चंक्स में बताया कि, कि मैं इसके अंदर क्या हम करने वाले हैं, हम api testing के लिए क्या फ्लो करना चाहिए आपको, उम, अगर आप api testing को अच्छी तरह सीखना चाह रहे हो Manual या ऑटोमेशन के अंदर। मैं इसके अंदर है ना जो भी एवरी एक्सपेक्ट बताऊंगा कि, अ, आपको जो जो एक एक पॉइंट आपको क्या क्या कवरेज होनी चाहिए, मैं उनकी वीडियोस के बारे में भी बताऊंगा जो मैंने क्रिएट की है, उससे एसोसिएटेड उनके बारे में भी एक्सप्लेन करूंगा इस वीडियो के अंदर। और आजकल आपने देखते होंगे कि, अ, जो नौकरी डॉट कॉम पे वैकेंसीज वगैरह निकलती है, ज़्यादातर मैंडेटरी स्किल्स लिखा होता है, अ, एज ए API Tester। ऐसा क्यों हुआ है, क्या उसके पीछे रीज़न रहा है? पहले यूआई और डीबी को प्रेफरेंस दी जाती थी, आजकल api testing को भी ज़्यादा प्रेफरेंस देने जाने लग गई है, ये मैंडेटरी स्किल की तरह एक्ट करने लग गया है। मेन रीज़न ये है। अगर आपको मेरी वीडियो, अ, अच्छी लग रही है तो आप मेरे चैनल को लाइक कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलो, अ, हम आगे बढ़ते हैं। तो जैसे, अ, api testing के अंदर बेसिकली क्या होता है, जो हम टेस्टिंग में जो नॉर्मल फ्लो करते हैं, same, uh, similar kind of approach हम फॉलो करते हैं api testing में। वही हमारे पास एक डॉक्यूमेंट होता है, फिर उस डॉक्यूमेंट्स के अंदर अलग-अलग टाइप काइंड ऑफ एपीआईज होती है और उसको हम फिर क्या करते हैं, अ, अलग-अलग फॉर्म में टेस्ट करते हैं उसकी टेस्ट कवरेज के अकॉर्डिंगली और उसकी एक रिपोर्ट जनरेट करके भेजते हैं end point point. Same approach api testing के अंदर होती है, सेम अप्रोच यूआई टेस्टिंग के अंदर होती है। बस इसके अंदर क्या होता है, आपको थोड़ा सा ना अलग वे में थिंकिंग करती है, ये मिड लेयर की तरह काम करती है। थ्री लेयर्स होती है, यूआई, एपीआई और, अ, हमारा डाटाबेस लेयर। सो ये मिड लेयर की तरह काम करती है। अगर आपकी एपीआई सिक्योर है और एपीआई सही तरह वर्क रिलायबल है तो हम ज्यादातर कह सकते हैं कि हमारी जो बेसिक फंक्शनैलिटी है किसी भी चीज की वो वर्क कर रही है, बिकॉज एपीआई अगर एरर देती है तो हमारा यूआई तो बिल्कुल नहीं चलेगा उसका। तो इसलिए api testing ज्यादा मैंडेटरी स्किल्स आजकल मांगने लग गए हैं यूआई उनमें।
कोई भी प्रोफाइल जॉब के जो टेस्टिंग में वर्क कर रहे हैं। तो अ, मान के चलते हैं, मान लो अगर आपको आइडिया नहीं है api testing क्या होती है, ये मेरा टारगेटिंग ऑडियंस है अ, जिनको कभी ने वर्क ही नहीं किया उसके बारे में, कभी सुना भी नहीं उनके बारे में, अ, या फिर आपको कुछ आइडिया है अ, कुछ एपीआई के बारे में, क्या होता है एपीआई, कभी काम किया है इसके बारे में, बिल्कुल बेसिक, अगर आपने कभी हर्ड ही नहीं किया इसके बारे में तो वो है। और इसके अलावा आप क्या कर सकते हो, ये हमारा बेसिक जो चीज़ है। लेकिन अब हम क्या करेंगे, अलग-अलग ईयर ऑफ एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंगली हर एक बंदा अपनी अपनी एक्सपेक्टेशन लेके चलता है कि इन बंदे को ये चीज़ें आनी चाहिए as a API tester. So जैसे अगर आप वन से थ्री ईयर एक्सपीरियंस है या फिर फ्रेशर है तो आपको बेसिक नॉलेज होनी चाहिए कि एपीआई कैसे वर्क करती है, अ, क्या डॉक्यूमेंटेशन होती है, क्या टेस्ट कवरेज होती है, क्या टेस्ट केसेस होते हैं। वो मैं आगे आने वाली वीडियो में मैंने इसके अंदर बता भी रखा है मेरी वीडियोस के अंदर, आप उनके जाके देख भी सकते हैं। मैं उनको आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में भेज दूंगा। अगर आपको तीन से चार पाँच साल का एक्सपीरियंस है तो आपको क्या एक्सपेक्टेशन रखते हैं, फाइव ईयर्स का है तो उनको आपको एक्सपेक्टेशन Manual की नॉलेज के अलावा आपसे एक्सपेक्ट किया जाता है कि आप ऑटोमेशन करें, रेस्ट अश्योर्ड का यूज करें और फ्रेमवर्क डिजाइन करें एपीआई का। ये आपका एक्सपेक्टेशन सेट कर दी जाती है कंपनी के द्वारा। तो फ्रेशर हो तो आपको बेसिक नॉलेज से काम चल जाता है। अगर आप थ्री से फाइव ईयर एक्सपीरियंस हो और तो आपको एक्सपेक्टेशन उनकी ज़्यादा रहती है और आपको एक्सपेक्ट किया जाता है कि आपको जेसन पार्सिंग की नॉलेज होनी चाहिए। तो ये बेसिक होता है। और फाइव ईयर से ऊपर हो तो आपको एक्सपेक्ट किया जाता है कि आपको एपीआई ऑटोमेशन और उससे एसोसिएटेड फ्रेमवर्क डिजाइन करना आना चाहिए। तो ये तो था हमारा एक्सपेक्टेशन लोगों की क्या होती है api tester से एसोसिएटेड। लेकिन अब आते हैं कि अगर आपको एपीआई का कोई आइडिया ही नहीं है तो आप उसको कैसे प्रोसीड करोगे, क्या आपको आना चाहिए बेसिकली। तो अ, मैंने ना अलग-अलग वीडियोस बनाई है अलग-अलग टॉपिक्स से एसोसिएटेड, आप उनको जाके, मैं इसको डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड करूंगा, उन सब लिंक्स को आप क्लिक करके देख सकते हैं। उससे आपको क्या पता लगेगा, एक एक स्टेप पता लगेगा। जैसे अ, सबसे पहला स्टेप होता है Swagger को देखना कि Swagger क्या होता है, उसको यूज करना, जिसको हम एपीआई डॉक्यूमेंटेशन की तरह भी एक्ट करते हैं। उसका भी मैं आपको एक लिंक प्रोवाइड कर दूंगा जो मैंने एपीआई के वीडियो क्रिएट की है, उसको आप जाके देख सकते हैं। उससे Swagger यूज करना, Swagger का यूआई कैसे होता है वो, उसके अंदर एक फ्री आपको एक Swagger का लिंक दिया है उसी वीडियो के अंदर ही, आप उसको जाके आप एक बार हिट करके देख सकते हैं, जिससे आपका Swagger की नॉलेज आपकी एनहेंस होगी। Swagger की नॉलेज के बाद आपको पता होना चाहिए कि एपीआई की टेस्ट कवरेज क्या होती है, कि आप एपीआई के अंदर बेसिकली टेस्ट क्या-क्या करते हो। तो उसके एसोसिएटेड भी मैंने एक वीडियो बनाई हुई है जिसके अंदर हम हैप्पी पाथ, मैंडेटरी, इनम, ये सब की अलग-अलग टाइप्स की टेस्ट कवरेज हम करते हैं एपीआई के एसोसिएटेड, हर एक इंडिविजुअल एपीआई की, उसके बारे में मैंने बताया हुआ है।
ये जब करने के बाद आपको टेस्ट कवरेज नॉलेज है, स्वैगर क्या होता है वो पता है। उसके बाद फिर आप क्या करते हो, टेस्ट केस लिखना स्टार्ट करते हो एक्सेल पे या फिर कोई भी आपका जो टूल होता है आपके ऑर्गेनाइजेशन में जो भी यूज होता है, चाहे वो जीरा के अंदर आप टेस्ट केस लिखना हो या फिर आप एक्सेल के अंदर लिखना हो, जो भी आप करना चाहते हो। तो उससे एसोसिएटेड मैंने टेस्ट केस का अप्रोच भी बताई है आपके टेस्ट केस कैसे लिखते हैं हम एक्सेल के अंदर, वो उसकी पूरी डिस्क्रिप्शन पूरी वीडियो है ऑलरेडी अटैच्ड है, मैं उनको भी डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा आपको ताकि आप उसको जाके देख सके। अब आपके पास स्वैगर की नॉलेज है, आप टेस्ट कवरेज क्या होती है वो पता है आपको, टेस्ट केस कैसे लिखते हैं वो पता है। अब उसके बाद बस आपको क्या करना होता है, एक टूल होता है postman, जिससे हम जिससे हम एपीआई को हिट करके देखते हैं, गेट पुट पोस्ट ये सब हिट करके उससे पता लगता है कि अलग-अलग लिंक्स के कैसे वर्क करने वाले हैं, अलग-अलग एपीआई अलग-अलग क्या सेट ऑफ एक्शन परफॉर्म करता है। तो ये सब है, तो ये होता है बेसिकली। अब इनकी भी मैंने एक Playlist बनाई हुई है, उसके अंदर क्या है, मैं अलग-अलग एपीआई को हिट करके देख रहा हूँ, वो भी आपको मैं प्रोवाइड कर दूंगा। जिससे अगर आप ये जब चार चीजें कवर कर लोगे चार वीडियो से एसोसिएटेड, तो अब आपको बेसिक नॉलेज एपीआई की कैसे हिट करते हैं postman के अंदर वो सब आ जाएगी। अब ये सब करने के बाद मान लो अगर आपने ये वीडियो सब कर, कवर कर ली, तो इसके बाद हम क्या करते हैं, आपको क्या पता होना चाहिए कि बेसिक अंडरस्टैंडिंग क्या है। अब मैंने है ना एक पूरी एपीआई की बेसिक अंडरस्टैंडिंग थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट में with the set of examples भी मैंने एक Playlist बनाई है। उस Playlist को मैंने सिंगल वीडियो में भी कन्वर्ट किया है। अगर आपके पास आ, सिंगल वीडियो का टाइम है तो आप सिंगल वीडियो भी देख सकते हैं। उसके अंदर मैंने शुरू से लेके एंड तक कंप्लीट एपीआई की सारी जो मैंने डिस्क्रिप्शन वो बनाई है Playlist, उसको मैंने कंबाइन करके एक वीडियो में शॉर्ट में कर दिया है, आप उसको देख सकते हैं, या फिर या फिर अलग अलग Playlist के अंदर जाके देख सकते हैं। वो उसके अंदर मैंने शॉर्ट्स में एक नौ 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 दस दस मिनट की वीडियोस है उसको करें, या फिर आप एक डेढ़ से दो घंटे की वीडियो है आप उसको कंप्लीट एक ही वीडियो के अंदर कवर करें, जो जैसा आपको अच्छा लगता है आप उसको जाके देख सकते हैं। उसके अंदर मैंने क्या होता है कि जेसन एक्सएमएल क्या होता है, एचटीटीपी रिक्वेस्ट क्या होती है, जेसन पार्सिंग क्या होती है, पेलोड्स क्या होते हैं, टेस्ट कवरेज क्या होती है, टेस्ट केस राइटिंग क्या होती है, वो सब एक्सप्लेन किया है। अगर आप वो देख लोगे तो उससे आपको ये वाले जो टॉपिक है सेकंड और थर्ड पॉइंट ये आपके कवर हो जाएंगे। और जो स्वैगर और अलग वाले अलग अलग एपीआई postman सेट करने वो लोग उसके लिए भी Playlist में ऑलरेडी बना रखी है, उसको भी आपको मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ ऑलरेडी। तो ये करने के बाद आपको पता लग जाएगा कि बेसिक अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी कि एपीआई होती क्या है, उसकी theoretical concept with an example और विद कि आप उसको टेस्ट केस कैसे लिखने वाले हो, वो टेस्ट केस की कवरेज क्या करने हो, सब पता लग जाएगा। वो करने के बाद एक सिंपल एक बेसिक interview question पूछ जाता है, ऑथेंटिकेशन वर्सेस ऑथराइजेशन, ये बिल्कुल अलग टॉपिक है।
सिक्योरिटी से रिलेटेड होता है ये, इनके बारे में पूछते हैं, इनके पता होना चाहिए आपको। अगर आप पढ़ना चाहो तो पढ़ो। एक होता है परफॉर्मेंस टेस्टिंग। परफॉर्मेंस टेस्टिंग के अंदर हम क्या करते हैं, हम उसी एपीआई को मल्टीपल टाइम्स हिट करते हैं और फिर चेक करते हैं कि हमारा रिस्पॉन्स में कितना टाइम में डिले आया है, वो सब। ये आप ऑप्शनल है, ये ना भी करोगे तब भी कोई बड़ी बात नहीं है। ये API Tester के लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट क्या है, Manual बेसिक्स पढ़ना, उसके अलावा Swagger और एक अलग-अलग अलग-अलग एपीआई को जो गेट पुट पोस्ट अलग-अलग मेथड्स है या टाइप्स जिसको आप बोलते हो उनको हिट करके देखना। ये करने के बाद आ, फिर टूल्स पे आ जाता है, किसके ऊपर आप हिट करोगे। एक postman होता है Manual टेस्टिंग के लिए, रेस्ट अश्योर्ड होता है ऑटोमेशन के लिए। तो आप अगर Manual, अभी आप Manual की बात कर रहे हैं हम, तो Manual के लिए आप postman को पढ़ोगे। तो ये है बेसिकली हम जो पढ़ते हैं इसके बारे में। अब मान लो आपने ये सब कवर कर लिया, आपने आ, मेरी वीडियोस को पढ़ लिया सारा, मैनुअल्स का बेसिक पता लग गया आपको, ये सब पढ़ने के बाद Swagger पढ़ लिया, तो अब आप क्या करोगे, postman को इंस्टॉल करोगे अपने लोकल लैपटॉप पे। फिर आप क्या करोगे, आ, तो Manual फ्लो क्या हुआ आपका, बेसिक प्ले एपीआई की जो बेसिक Playlist है मैंने आपको बताई उसको पढ़ लोगे। उसके बाद एक क्रूड ऑपरेशन जिसको बोलते हैं, कर्ड भी बोलते हैं, कोई कोई क्रूड भी बोलते हैं, अलग अलग ऑपरेशन होते हैं। सेम इनका मतलब होता है create, read, update and delete. चार तरह की एपीआई को आप पढ़ोगे postman से, टूल के एसोसिएटेड आपको कैसे हिट करना है वो सीखोगे। उसके बाद असर्शंस, क्योंकि असर्शंस का मतलब होता है वेरिफिकेशन बेसिकली, वो लगाना सीखना postman के अंदर। वो मैंने एक वीडियो के अंदर कवर भी किया है, आप उसको जाके देख लेना। मैं ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन के अंदर जो Playlist है मेरी पूरी, उन दोनों Playlist का एपीआई की और postman वाली दोनों प्रोवाइड करूंगा, उसके अंदर आपको सब कंप्लीट नॉलेज मिल जाएगी। ताकि इससे क्या होता है, जब असर्शन लगाओगे, जब आप उसको ऑन द गो कलेक्शन को रन करोगे, उससे वो आपको फेलियर के पता लगे कितने टेस्ट केस कौन सी एपीआई फेल हुई है। तो ये था, था बेसिक Manual वाला। अगर आप ये सब कवर कर लेते हो, postman से हिट करना सीख जाते हो, Playlist पढ़ लेते हो, सब आ जाता है आपको, फिर आप ऑटोमेशन पे स्विच करना। क्यों Manual से ऑटोमेशन पे क्यों स्विच करते हैं? Because of salary hike. Salary hike बहुत अच्छा होता है as compare to manual to automation, तो इसलिए प्रेफर किया जाता है कि आप ऑटोमेशन में स्विच करें। तो ऑटोमेशन का फ्लो क्या होने वाला है आपके लिए पढ़ने के लिए, सबसे पहले आप क्या पढ़े, जो Manual के मैंने जितने स्टेप बताए, Playlist देखे, अलग अलग एपीआई को हिट करके देखे, असर्शन लगाए, जेसन पार्सिंग सीखे, ये सब करने के बाद फिर आप क्या करोगे, आप ऑटोमेशन सीखोगे। ऑटोमेशन सीखने से पहले आप क्या सीखोगे, जावा। फिर जावा के अंदर एक रेस्ट अश्योर्ड होते हैं लाइब्रेरी, जिसके अंदर प्रीडिफाइंड फंक्शंस होते हैं, जिसके थ्रू हम एपीआई को हिट करते हैं, वो सीखेंगे। तो इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंस हुआ जो इन, इनमें बताना चाह रहा था कि postman हमारा Manual के लिए और रेस्ट अश्योर्ड हमारा ऑटोमेशन के लिए। अगर आप खाली Manual पढ़ना चाह रहे हो तो आप postman पढ़े, अगर आप ऑटोमेशन पढ़ना चाह रहे हो तो रेस्ट अश्योर्ड पढ़े। अब लेकिन मैं क्यों प्रेफर करता हूँ कि ऑटोमेशन के लिए, क्योंकि जो Manual से ज्यादा सैलरी रेस्ट अश्योर्ड में होती है, इसलिए आप पहले Manual को कंप्लीट कर लीजिएगा, फिर उसके बाद रेस्ट अश्योर्ड पे मूव करिएगा। तो ये आपका बेसिक फ्लो है।
जो आप फॉलो कर सकते हो api testing को पढ़ने के लिए। तो अगर आपको मेरी वीडियो लाइक अच्छी लग रही है, आप आ, मेरे चैनल पर अगर आप कमेंट कर सकते हैं अगर आपको लाइक कर रहे हैं तो। और अगर आपको इसका नेक्स्ट पार्ट चाहिए जिसके अंदर मैं थोड़ा और एक्सप्लेन करूँ यूआई के एसोसिएटेड क्या हम करने वाले हैं, तो आप उसको कमेंट सेक्शन में जाके लिखिए कि आपको यूआई वाले पार्ट चाहिए। तो सब्सक्राइब करें चैनल को। Bye bye till the next video, good night and.